असलाम अलेकुम फ्रेंड कैसे हैं आप लोग उम्मिद्ध आप लोग खरेश होंगे तो चलिए आज हम आपके लिए पिर से चिकन रेशिपिला हैं जो है चिकन अब गानी जो घर पे बिनाना बिल्कुल आसान है तो चलिए यहां पर हमने ले लिया है आदा किलो चिकन जिसको कर लिएन पर्सकर हाज अगर निघंड इसकी को सब्सक्त करने हैं जो तो चलिए यहां पर इसको सब्सक्राइब है तो टॉन गणें बारते क dignity nabu अगर आपके पल तैम नहीं है तो हैंट तो बना सकते हैं चलिए यहां पर हमने लिए एक मुट्री कोतमीर यहां पर दो मीडियम साइज के प्याज ले लिया है छे से साथ कली लसन के लिए दो इंच का टुकड़ा अधरक के लिया है साथ में एक टमाटर ले लिया है और छे मिर्च ले लितिमने हरी और थोड़ा सामने पुदीना ले आएं मिक्सर में दो ने कियार अच्छे से प्यांटर बना लेंगे जिदल यहां पे मिक्सर के जार में डाल दिया है आप संव अच्छे से प tremblingी ए करिख लेंगे अच्छा सा पेश्ट बनाना है तो जब देखे यहां पे चिकन फिर से लेके आते हैं देखिए यहां पे एक से ड़ेड़ घंटे तक ही रखे थे उसके बाद हम इसमें पेश्ट मिला रहे हैं जो हमने पीज लिया था तो चलिए यहां पे आप इसी तरह बिल्कुल पीज कर इसको इसमें मिला दीजिएगा जो भी जार में लगा है उसको अच्छे से चमन से निका आदा कप दही है यानी की 10 गिरम हमने लिया है और साथ में दही के बराबर मलाई लेंगे आदा कप यहां पे देखिए हमने घर की दूद की मलाई निकाल के रखिए और उसमें साथ में आदा कप हमने दूद मिला लिया आदा कप दही के साथ हमने आदा कप दूद मिला लिय चलो इसको एड़ कर देंगे उसी दही के साथ और इसको पीस कर एक स्मूठ सा पेश्ट बना कर तयार कर देंगे तो देखिए यहां पर हम सिफ मलाई और दही नहीं रखेंगे नहीं तो इसमें से ना मसक जैसा हो जाएगा इसमें दूड जरू डाल लेंगे थोड़ा सा इसके जिए फ profiles on ranked डूड द दाला लिया है तो यहाँ मारा 1 क्रीम सा विटर रिटर तयार हो गया है जो पहले इसको हमारे इंग्रींट से तरह से आहस्ता-ाहस्ता मिल कर Betsy यहां फे experiment तो अब इसको मिक्स करने के बाद हम 10-15 बिएं ही रख सकता है अगर आपके पास टाइम है तो नहीं तो हम इसको हैंड टो हैंड फ्राइ कर लेंगे तो चलिए यहां पर दिखिए हम इसको इस तरह से तरह से निकल जाएंगे पूरे मसाले के साथ अम इसको डीक फ्राइण करना है मसाले है मैं से चिकन निकाल के डारिक हम इस तरह से मसाले को झटक कर रण लिंगे उसके बाद अमक टैडिक अधार करें जो बाकर टार करें गे लिंए और लुप pues अडाले हमाहा द राडिक हमारा इस तरह competitive होना चाहिए इस तरह ऐर तो गृल ě OF दोट हमाたい पर नहीं करेंगे, नहीं करेंगे ना एकदम हाइवी पर करेंगे, मैं मिडियम पर रखना है, छे से साथ मिनट में ये अच्छी तरह से इस तरह से फ्राइव हो जाएगा, तो चलिए, इसको हमने दूर्टे तरह पलड दिया है, 6-7 मिनट हो चुके हैं, और इसको दो बार चल तो देखिए यहां पर एक और पिन ले लेंगे उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून तेल और साथ में उसमें डालेंगे तीन चोटी लाइची तीन लॉंग और थोड़ा सा डाल जिनी को टुकड़ा और एक जाओ तरीके टुकड़ा तो चलिए जो हमारे मसाले बच गयते हैं ग्रेवी चिकन के साथ जो हमने मिक्स करके रखेते हैं मिरिगनेट करके रखेते हैं तो उसको हम इसमें डाल लेंगे तो अब इसको में चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे और साथ में इसको हम हाइफ लेंप नहीं चलाएंगे नहीं तो यह बहुत तेज तेज फटने लगत तो इसको हम एक बार फिर से ढख देंगे जब यह बबल साना बंद हो जाएंगे तो समझे आपकी जो ग्रेवी का मसाला है वो अच्छे से रेडी हो गया तो चलिए यहां पर देख सकते हैं हमने पांच मिनिट के बाद फिर से इसको खोला है तो यह अभी बबल्स हो रहें पर इसका मतलब है हमारी ग्रेवी अच्छे से रेडी हो गई है तो इसको दो से तीन मिनट तक इस तरह से चला कर भून लेंगे जब तक बबल सुनेंगे तो समझो आपकी ग्रेवी कच्छी है अभी पूरी तरह पर्फेक्ट नहीं है तो चलिए यहां पर अच्छे से हम इसको पहले फ्राइ करके रख दिया था अब इसको हम दो से तीन मिनट तक और अच्छे से मसाले में इस तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि यह मसाले को एक्जॉप कर ले उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो तेल बच गया था हमारा अगर हमारा तेल इसमें कम है तो इसमें और तरी जालने हैं तो इसको हम इस तरह से पूरा कर सकते हैं इससे आपके ग्रेवी में तरी भी पूरी हो जाएगे और इसके फ्राइए की खुसबू भी बढ़ जाएगी तो चलिए देखिए यहां पे हम इसको निक्स कर देंगे अच्छे से इसके बाद अगर आपको इसी तरह थिक लिए हमने एक कप के करीब पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और आप अपने हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं बहुत ज्यादा इसको पतली नहीं करना है पर आपने हिसाब से रख सकते हैं देखिए यहां पे इसको हमने फिर से पानी डालकर 8-9 मिन देखिए यहां पे इसकी ग्रेवी की ठीकनिस इतना ही रखे हैं तो चलिए इसको हम अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और अब इसमें हम डालेंगे एक वरतन या आप प्युपर यूज कर सकते हैं तो चलिए इसमें डाल देंगे कोईला जो ह गी तेल बेटल आपके पास जो भी अवेलबल है इस तरह से इसको ढख देंगे हम 6-7 मिनिट के लिए इससे बहुत ही अच्छा इस सsmोकी फिलेवर आ जाएगा हमारे चिकंधने चिकंधने चिकन अवगानी में समोकी फिलेवर लाना भहुत जरोर है तो चलिए यहां पर हमारे चिकंधने चिक अव्हान कुस्बनें आप इसको रिमूट कर देंगे और एक बार इसको हम फिर से चला लेंगे ताकि उपर से अंदर तक अच्छे से स्मुफ की फ्लेवर मिक्स हो जाए तो दीखें यहां पर हमारा चिकन अबगानी बिल्कुल रेडी हो चुका है आप इसको पराठे या नान से खाए बहुत ही टेश्टी बनका वीडियो होता है अब इसमें थोड़ा खोत्मे छिड़क देंगे अगर आपको फ्रेंड हमारे वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चेर करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूले